Al2Cl6 का हम लोग स्ट्रक्चर देखते हैं। तो एल्यूमिनियम का एटॉमिक नंबर होता है थर्टीन। इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अगर हम लोग लिखें तो one s two, two s two, two p six, three s two और थ्री पी वन। क्लोरीन का अगर एटॉमिक नंबर हम देखें कितना होता है सेवनटीन, यानी one s two, two s two, two p six, three s two और थ्री पी फाइव। इसके आउटर शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है? थ्री। इसके आउटर शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है? सेवन। अब चलिए हम इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं। देखिए ये रहा हमारा एल्यूमिनियम, ये रहा एल्यूमिनियम और सिक्स सी एल है तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ये क्या हो गया हमारे सी एल। एल्यूमिनियम के पास तीन इलेक्ट्रॉन थे तो ये तीन इलेक्ट्रॉनों की क्या करेगा, शेयरिंग करेगा। एक इलेक्ट्रॉन की इस सी एल के साथ, एक इलेक्ट्रॉन की इस सी एल के साथ और एक इलेक्ट्रॉन की इस सी एल के साथ शेयरिंग करेगा। सिमिलरली ये भी एल्यूमिनियम एक इलेक्ट्रॉन की इस सी एल के साथ, एक इलेक्ट्रॉन की इस सी एल और एक इलेक्ट्रॉन की इस सी एल के साथ शेयरिंग कर लेगा। अब देखिए क्लोरीन जो है, क्लोरीन क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग इसके साथ कर लेगा। ये भी क्लोरीन एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग इसके साथ कर लेगा। ये क्लोरीन एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग इसके साथ कर लेगा। ये वाला क्लोरीन एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग कर लेगा, ये एक इलेक्ट्रॉन की, ये एक इलेक्ट्रॉन की। क्लोरीन के पास आठ इलेक्ट्रॉन हो गए। क्लोरीन के आउटर शेल में सात इलेक्ट्रॉन थे, एक एक की शेयरिंग कर ली, कितने हो गए? आठ इलेक्ट्रॉन। देखिए इसके पास सात थे, एक की शेयरिंग कर ली, कितने बचे? छः, दो, दो चार, दो छः। ये देखिए इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन हो गए? आठ। इसने एक की शेयरिंग कर ली, इसके बाद भी कितने बचे आउटर शेल में? छः, दो, दो चार और दो छः। इसके पास भी कितने हो गए इलेक्ट्रॉन? आठ इलेक्ट्रॉन हो गए। ये वाले क्लोरीन भी क्या कर लेंगे, एक की शेयरिंग कर चुके हैं, छः इलेक्ट्रॉन बचे रह गए, तो इनके पास भी कितने हो गए? आठ इलेक्ट्रॉन। इसने भी एक की शेयरिंग कर ली, छः बचे रह गए, तो वो हो गए ये छः इलेक्ट्रॉन। इसके पास भी कितने इलेक्ट्रॉन हो गए? आठ। लेकिन एल्यूमिनियम देखिए, अभी एल्यूमिनियम के पास कितने इलेक्ट्रॉन हो पाए हैं? छः ही इलेक्ट्रॉन हो पाए। तो होता क्या है, ये क्लोरीन एक इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग कर चुका है, ये क्लोरीन अपने दोनों इलेक्ट्रॉन क्या करता है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड के थ्रू ये वाले इस एल्यूमिनियम को डोनेट कर देता है। ठीक है, इसने दो इलेक्ट्रॉन इसके दे दिए, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर, कितने बच गए इलेक्ट्रॉन? चार। तो ये रहे इसके चार इलेक्ट्रॉन, दो तीन चार। ठीक है, अभी ये क्लोरीन भी क्या करेगा, अपने दोनों इलेक्ट्रॉन कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना लेगा और एल्यूमिनियम को इस तरीके से क्या कर देगा, डोनेट कर देगा। इसके पास भी कितने इलेक्ट्रॉन बच गए? चार, तो दो और दो चार। ठीक है, तो ये बॉन्डिंग हम लोग कुछ इस तरीके से दिखाते हैं कि एल्यूमिनियम ने क्या करा हुआ है यहाँ पर, एल्यूमिनियम ने एल्यूमिनियम ने इस सेल के साथ सिंगल बॉन्ड, इस सेल के साथ सिंगल बॉन्ड बनाया है और इस सेल के साथ सिंगल बॉन्ड। सिमिलरली इस एल्यूमिनियम ने भी एक सेल के साथ सिंगल बॉन्ड, एक सेल के साथ सिंगल बॉन्ड और एक सेल के साथ सिंगल बॉन्ड यानी कोवेलेंट बॉन्ड बनाए हैं। बाकी बचे जो दो बॉन्ड, वो दो बॉन्ड में क्लोरीन ने इसके साथ एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाया है। सिमिलरली इस क्लोरीन ने इसके साथ क्या बनाया है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड। तो ये होता है Al2Cl6 का स्ट्रक्चर। अब इसमें देखिए, इसमें टोटल इलेक्ट्रॉन कितने आए हैं, इसमें देखिए टोटल इलेक्ट्रॉन कितने आए हैं, ये इलेक्ट्रॉन हमारे कितने हैं दो, और ये इलेक्ट्रॉन कितने हैं दो, दो दो कितने हो गए चार। और कितने एलिमेंट इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, देखिए एक ये, एक ये, एक ये, यानी टोटल कितने एलिमेंट पार्टिसिपेट कर रहे हैं तीन, और इलेक्ट्रॉन कितने हैं चार। तो इस बॉन्ड को हम लोग क्या कहते हैं, 3centered_4electron bond. यानी ये जो आपको बॉन्ड दिख रहा है, ये वाला बॉन्ड, ये बॉन्ड क्या है आपका, 3centered_4electron bond है, ठीक है। सिमिलरली इस वाले बॉन्ड में भी देखिए, इस बॉन्ड में कितने हैं हमारे, इस बॉन्ड में एक एल्यूमिनियम है, एक Cl और ये दूसरा एल्यूमिनियम, दो एल्यूमिनियम और एक Cl, और इलेक्ट्रॉन कितने हैं टोटल, दो ये वाले इलेक्ट्रॉन और दो ये वाले इलेक्ट्रॉन हैं, यानी टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हैं, चार इलेक्ट्रॉन हैं। और स्पीसीज कितने हैं, तीन स्पीसीज इसके अंदर मौजूद हैं। यानी ये वाला बॉन्ड भी जो हमारा होता है, ये वाला बॉन्ड जो होता है, इस बॉन्ड को भी हम लोग क्या बोलते हैं, 3centered_4electron bond, ठीक है। तो ये होता है स्ट्रक्चर किसका, ये स्ट्रक्चर होता है हमारा Al2Cl6 का स्ट्रक्चर होता है। होपफुली आपको समझ में आया हो, Al2Cl6 का स्ट्रक्चर समझ में आया है। तो।